इजरायली नागरिकों का अब सब्र का बाँध टूट चुका है। अब जो इजरायली नागरिक हैं वो खुद संसद में पहुँच गए हैं। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. इजरायली के इजरायली नागरिक जो हैं, इजरायली यहूदी जो हैं, उनका जो सब्र का बाँध है अब टूट चुका है। अब वे खुद संसद में घुस के सत्ता पे बैठे सरकार से मांग कर रहे हैं कि जो हमारे हमास में नागरिक कैद हैं उनको छोड़ दिया जाए, क्योंकि सरकार ऐसे सुन नहीं रही है। तो सीधा वो संसद में घुस के बोल रहे हैं कि जो जितने भी नागरिक हमास में हमारे कैद हुए हैं उनको छोड़ दिया जाए। और इसमें बताया जा रहा है कि जो सुरक्षा में चूक, इसमें ये भी बताई जा रही है कि जिस तरीके से सुरक्षा में चूक हुई है कि हमास के नागरिक किस तरीके से संसद में घुस जाते हैं और अपनी मांगे रखते हैं कि जो हमास में हमारे नागरिक हैं उसको छोड़ दिया जाए, क्योंकि जो जनता का विश्वास है अब उनके प्रधानमंत्री नेतन्याहू से टूट चुका है और अब उन्होंने कहा है कि हमें खुद ही आगे बढ़ के संसद में घुसना होगा और ये जो चीजें हो रही हैं हमास में हमारे नागरिक जो कैद है उनको छुड़वाना होगा, क्योंकि जो नेतन्याहू है वो सत्ता में बैठे उनकी इतनी लालच बढ़ती चली जा रही है कि जो हम, इजरायली नागरिक हैं वो हमास जो है वो कैद करे जा रहा है और इजरायली नागरिक को छुड़वाने के लिए अब इजरायली यहूदी खुद संसद में घुस के ये मांग कर रहे हैं कि जो हमारे नागरिक हैं इजराइल के उनको छोड़ दिया जाए। इसे वाजिद खान लिखते हैं, breakingnews, इजरायली यहूदियों ने संसद पर हमला कर दिया, नेतन्याहू ने गाजा पर युद्ध बंद किया, गाजा से हमारे कैदियों को रिहा करो, संसद में गुस्सा यहूदी कैदी की चीखें। संसद में इस तरीके से जो इजरायली यहूदी हैं वो घुस जाते हैं और वो कहते हैं कि जो युद्ध ये चल रहा है बीते दिनों से इसको बंद करा जाए, क्योंकि इसमें जो आम नागरिक हैं, महिलाएँ हैं, बच्चे हैं, वही मारे जा रहे हैं। क्योंकि उन्हें जो अब इजरायली नागरिक जो नागरिक हैं वो नेतन्याहू के लिए प्रदर्शन जारी कर रखा था, उन्होंने नेतन्याहू के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे और कह रहे थे अगर आप आपसे नहीं हो पा रहा है तो सत्ता छोड़ दी जाए। लेकिन इसके बाद भी जब नेतन्याहू ने नहीं सुनी उनकी तो इजरायली यहूदियों को संसद में ही घुसना पड़ गया और कहा कि ये जो युद्ध है ये बंद होना चाहिए। बीते दिनों से 100 दिन से ज्यादा हो चुका है ये युद्ध, नया साल आ चुका है, लेकिन उसके बाद भी इस युद्ध में रुकावट नहीं आई है, सीज फायर नहीं लगाया जा रहा है, युद्ध लगातार बढ़ता ही चला जा रहा है। गाजा की तरफ से गाजा की तरफ से हमले बमबारी करी जा रही है, तो वहीं इजराइल भी नहीं रुक रहा है, इजराइल की तरफ से भी वही सेम बमबारी की जा रही है। लेकिन जो नागरिक हैं, जो आम नागरिकों को इसका फल भुगतना पड़ रहा है, तो अब उन्होंने सोचा कि क्यों ना खुद ही संसद में घुसा जाए और मांग की जाए, क्योंकि प्रदर्शन करने से अब कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है। तो अब इजरायली नागरिक खुद खुद संसद में घुस के मांग कर रहे हैं कि ये जो युद्ध है ये बंद होना चाहिए और जो हमारे नागरिक हमास में कैद हैं उनको छोड़ देना चाहिए। इसके ऊपर वाजिद खान पोस्ट करते हैं एक्स पर, breakingnews, हमने कहा था कि इजरायली सैनिकों को गाजा की रेत निगल जाएगी, आप गाजा में हर जगह हर तरह की मौत का स्वाद चखेंगे तो फिर आप खुद को कोसेंगे। आज हमने आपसे अपना वादा पूरा कर दिया, अगर आप अभी भी गाजा में लड़ने पर अड़े हैं तो और अधिक विनाश आपका इंतजार कर रहा है।
मतलब वाजिद खान ने सीधे तौर पर यह लिख दिया है कि अगर अभी भी ये युद्ध नहीं रुका है तो ये विनाश का रूप ले लेगा और विनाश होगा ही होगा, क्योंकि जिस तरीके से इजराइल अपनी ताकत दिखा रहा था, हर जगह न्यूज़ में ये देखने को मिल रहा था कि इजराइल बहुत ताकतवर है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर हम, हम आपको सच्चाई बताएं तो जो गाजा जो है वो इजराइल पर भारी पड़ रहा है और इजरायली नागरिकों को इसका भुगतान करना पड़ रहा है। और अगर ये युद्ध नहीं रुकता है तो इस तरीके का विनाश का रूप ले लेगा। तो उसी पे ये लिख रहे हैं कि तो आप खुद कोसेंगे कि हमने युद्ध शुरू ही क्यों करा था। इस पे एक और पोस्ट हम आपको पढ़ के सुना देते हैं। 24 घंटे में गाजा मुजाहिदीन ने इजराइल के 21 घुसपैठिए मार गिराए, आतंकी इजराइल का कबूलनामा। कि 24 घंटे में गाजा मुजाहिदीन ने 21 घुसपैठी जो है वो मार गिराए हैं। ये breakingnews बताई जा रही है कि आतंकी इजराइल ने कबूलनामा, कि आतंकी इजराइल ने ये कबूल भी कर लिया है कि 21 घुसपैठी जो उसने हमास में, हमास, हमास ही था ना, हमास ही गाजा, हम्म, 21 घुसपैठी जो उन्हों-, उसने हमास में भेजे थे अपने घुसपैठी, उन वो 21 घुसपैठी मार गिराए हैं और ये इजराइल ने खुद कबूल कर लिया है। लेकिन इजराइल इस, जिस तरीके की न्यूज़ दिखा रहा था, जिस तरीके की खबरें नज़र आ रही थी कि इजराइल बहुत ताकतवर है, इजराइल भारी पड़ रहा है, लेकिन तो इजराइल खुद ये कबूल नहीं करेगा, क्योंकि इजराइल को तो दिखाना था कि हम बहुत ताकतवर है, आप हम, आप जो हमसे लड़ रहे हैं आपको भारी पड़ेगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो हजबुल्लाह हमास है वो इजराइल पर भारी, भारी पड़ रहा है और इसका भुगतान जो है वो आम नागरिकों को करना पड़ रहा है, महिलाओं को करना पड़ रहा है। 109 दिन से इस युद्ध को ज्यादा हो चुके हैं और इसमें ये बताया जा रहा है कि बड़ी खबर आ रही है कि 21 यहूदी जो 21 यहूदी सैनिक है इजराइल के वो मार गिराए। इजरायली सैनिक जो है वो अब हमास के सामने कमजोर पड़ते हुए नजर आ रहे हैं। हमने आपको जो आंकड़े बताए कि 21 यहूदी सैनिक और 2 दर्जन से ज्यादा जो है वो घायल हो चुके हैं। इस तरीके की तमाम खबरें ये नजर आ रही हैं और इसी पे वाजिद खान लिख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर, इस तरीके की चीजें वो लिख रहे हैं एक्स पे पोस्ट करके। और 109 दिनों से जो ये युद्ध चल रहा था इसमें साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि इजराइल बहुत ही कमजोर पड़ता जा रहा है हमास हजबुल्लाह के सामने, लेकिन फिर भी वो हार मानने को तैयार ही नहीं हो रहा है। और जो नेतन्याहू है वो इस युद्ध को रुकने ही नहीं दे रहे हैं, बल्कि उन्हें ये पता लग चुका है कि इजराइल जो है वो अब कमजोर पड़ रहा है हमास के सामने, लेकिन फिर भी युद्ध नहीं रुक पा रहा है। जो इजराइल के नागरिक हैं वो अब जान चुके हैं हमें खुद ही कुछ आगे कदम बढ़ाने पड़ेंगे, क्योंकि जो हमारे नेतन्याहू नेता हैं, प्रधानमंत्री हैं, वो कुछ कर नहीं रहे हैं। सत्ता की लालच में वो भूल चुके हैं कि ये जो लड़ाई थी ये अब बहुत आगे जा चुकी है और इसका जो भुगतान है वो खुद इजराइल को ही करना पड़ रहा है, क्योंकि इजराइल के जो सैनिक है वही मारे जा रहे हैं, जो बमबारी हो रही है इसमें इजराइल के सैनिक ही मारे जा रहे हैं और हमास की कैद में अब सैनिक खुद फंस चुके हैं।
यूरोपीय संघ के विदेश मामलों का प्रमुख बयान, उन्होंने एक पोस्ट भी करी और वाजिद खान ने साथ में एक्स पे पोस्ट भी करा है कि इसराइल का तरीका जो अपना रहा है इसराइल हमास को ख़त्म करने के लिए, ये तरीका जो है ये नफरत बढ़ा रहा है, आपस में नागरिकों में ही नफरत डाल रहा है और इसराइल और हमास का युद्ध लगातार बढ़ता ही चला जा रहा है। हमने आपको पहले भी बताया था कि 100 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं, लगभग 109 दिन हो चुके हैं, लेकिन फिर भी युद्ध जो है ये रुकने को नहीं आ रहा है। अब इसराइल धीरे धीरे करके खुद ही कबूल कर रहा है कि वह कमज़ोर पड़ता चला जा रहा है और जिस तरीके से मुजाहिदीन द्वारा इजरायली सेना के तीन वरिष्ठ सैन्य अधिकारी की भी हत्या कर दी गई है, ये भी बड़ी खबर सामने आ रही है। और चीज़ें अब नागरिकों नागरिकों जो इसराइल के नागरिक, वहाँ के रहने वाले नागरिक हैं, अब उनको खुद पता चल चुका है कि हमें ही आगे बढ़ के कुछ कदम उठाने पड़ेंगे, क्योंकि नेतन्याहू कुछ करने वाले नहीं हैं। इस पूरी जो वीडियो है इस पर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया।